नमस्कार दोस्तों, क्या आप भी पुराना पैसा आपके पास है तो उसे बेच के बहुत ज़्यादा कमाई करना चाहते हैं? तो आपके लिए एक अच्छी खबर है। सबको कृपया अनुरोध करता हूँ कि मेरा ये वीडियो को आखिर तक देखें। तो आइए मैं अपना ये वीडियो शुरू करता हूँ। <clears throat> आपका सामने एक जो भारत का पुराना दो रुपया का नोट दिखाई दे रहा है, इस नोट को Standing Tiger सीरीज वाला नोट कहा जाता है। ये जो नोट है 1970 में इंडियन गवर्नमेंट द्वारा आरबीआई में, आरबीआई इंडियन गवर्नमेंट द्वारा छापा गया था और 1985 में इस नोट को पूरी तरह से बंद कर दिया गया था। ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये नोट का फ्रंट साइड है। फ्रंट साइड में लिखा हुआ है भारतीय रिजर्व बैंक हिंदी में और इंग्लिश में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। उसका नीचे इंग्लिश और हिंदी में लिखा हुआ है केंद्रीय सरकार द्वारा प्राप्त मूल्य यानी guaranteed by the central government. साथ ही साथ नोट का नीचे दो सिग्नेचर किया हुआ है, एक इंग्लिश में एक हिंदी में, यानी नोट के ऊपर फ्रंट साइड में इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज पे दर्शाया गया है इसका जितना भी लिपि लिखा हुआ है। इस नोट पे जो सिग्नेचर है आपको दिखाई दे रहा है अच्छी तरह से, तत्कालीन भारत का जो RBI governor doctor Manmohan Singh ji का सिग्नेचर यहाँ पर दर्शाया हुआ है, जो आपको दिखाई दे रहा है अच्छी तरह से। साथ ही साथ यहाँ पर नोट में अशोक लायन कैपिटल भी दिया गया है। ये जो नोट है ये नोट 107 एम एम का लंबाई है, यानी यहाँ से यहाँ तक 107 एम एम है। साथ ही साथ 63 एम एम का ये नोट की चौड़ाई है, यानी इस साइड से इस साइड तक 63 एम एम का ये चौड़ाई है। जो कलर है डार्क पिंक कलर री डॉट डिजाइन से इसको बनाया गया है। अभी देखते हैं नोट का जो बैक साइड है उसको। नोट की बैक साइड में जो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर इंडिया रीजन रीजन का थर्टीन लैंग्वेज, तेरह लैंग्वेज जैसे इस पे दर्शाया हुआ है। साथ ही साथ यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का एक स्टैम्प या लोगो भी दिया हुआ है और ऊपर में लिखा है भारतीय रिजर्व बैंक। बीच में यहाँ पर Standing Tiger का फोटो दर्शाया हुआ है। इसी Standing Tiger का चलते इस करेंसी का सीरीज का नाम था Standing Tiger सीरीज वाला नोट। इसमें जो दिखाई दे रहा है जो टाइगर है <clears throat> अपने शिकार के लिए एकदम मुंह खोल के खड़ा हुआ है अपने भयंकर रूप में। इस नोट पे वाटर मार्क भी दिया गया सिक्योरिटी फीचर्स में, जो यहाँ पर Ashok lion capital water mark है। अभी दोस्तों कहा जाता है कि अगर ये नोट किसी के पास है उसको पंद्रह बीस हजार तक आराम से मिल सकता है। कोई कोई दबा करता है इस नोट का कीमत में एक से दो लाख रुपया दूंगा, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि ये नोट का इतना कीमत नहीं है। ये जो नोट है इंडिया का एक पुराना नोट है जो आज की डेट पे बंद हो चुका है, यानी ये नोट एक एंटीक नोट में आता है।
जो करेंसी कलेक्शन करता है उनके लिए ये नोट बहुत ही इम्पोर्टेंट और अच्छा सुंदर नोट है, Standing Tiger वाला नोट। हाँ, कोई बार ऐसा हुआ था कि उस समय इतना प्रिंटिंग सिस्टम अच्छा नहीं था, तो कोई बार क्या था, Standing Tiger का जो नोट था उसमें या तो टाइगर का जो मुंह खुला हुआ है वो खुला हुआ नहीं था, या उसका पूंछ आधा अधूरा था। अगर इस प्रकार कोई नोट होगा तो आपको इस नोट का कीमत बहुत ज़्यादा मिल सकता है, लेकिन ऐसा बहुत ही कम होता है। साथ ही साथ जो नोट का नंबर होता है, जो अगर वो पेसिमेंट नोट का नंबर होगा, यानी सारा नंबर जीरो से शुरू है, तो वो नोट भी बहुत महंगा आता है। साथ ही साथ यहाँ पर जो बोला जाता है गवर्नर मनमोहन सिंह जी का सिग्नेचर किया हुआ नोट का बहुत ज़्यादा वैल्यू है, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, ये नोट का इतना वैल्यू नहीं है। ये सिर्फ एक कलेक्शन नोट है कि हमारा जो प्राइम मिनिस्टर रहा मनमोहन सिंह जी, वो भी इंडियन गवर्नर था आरबीआई का, उस समय उसका सिग्नेचर किया नोट, यानी एक एंटीक और अच्छा नोट माना गया। तो इस नोट का कीमत इतना नहीं है, इसका कीमत ज़्यादा से ज़्यादा आपको पचास से सौ रुपया तक दे सकता है जो करेंसी कलेक्शन करता है। तो ये था मेरे Standing Tiger सीरीज का नोट का लेके वीडियो। आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बताना, और सतर्क रहे, अगर कोई आपको बोलता है इस नोट का कीमत इतना दूंगा, आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना है, तो आप उस झांसे में मत आइए, क्योंकि ये फ्रॉड वाला झांसा हो सकता है। तो मैं आज की ये वीडियो में समाप्त करता हूँ। सभी को नमस्कार।